नमस्कार, क्विक न्यूज़ कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे GM सरसों को मिली मंजूरी। जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने GM Mustard को पर्यावरणीय तौर पर मंजूरी दे दी है। GM Mustard को DMH-11 भी कहा जाता है। इसे Delhi University द्वारा विकसित किया गया है। GM फसलों की बात करें तो ये ऐसी फसलें होती हैं जिनमें जीन्स को कृत्रिम रूप से रूपांतरित, आर्टिफिशियली मॉडिफाई किया जाता है। आमतौर पर इसके लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म से जेनेटिक मटेरियल लिया जाता है। भारत में अभी तक केवल एक GM फसल बीटी कॉटन की खेती को ही मंजूरी मिली है। जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी पर्यावरण मंत्रालय के तहत एक सांविधिक समिति है। इस समिति का गठन खतरनाक सूक्ष्मजीव या जेनेटिकली इंजीनियर्ड जीवों के विनिर्माण, उपयोग और भंडारण पर बने उन्नीस सौ नवासी के नियमों के तहत हुआ था। ये नियम 1986 के पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के तहत जारी किए गए थे। देश में किसी भी GM फसल की पर्यावरणीय मंजूरी यही कमेटी देती है।